सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार ga by piyush sir पे। दोस्तों <clears throat> नमस्कार, आप सभी लोग एक बार फटाफट से दोस्तों शेयर कर दीजिए सेशन को, जहां तक पहुंचा सकते हैं दोस्तों वहां तक पहुंचाइए। आपका ये अपना चैनल है, इस चैनल को दोस्तों लाइक करके अपनी अटेंडेंस भी मार्क कर दिए दोस्तों यहाँ पर, और जितनी दूर तक पहुंचा सकते हैं इस सेशन को दोस्तों, जहां तक पहुंचा सकते हैं इस सेशन को दोस्तों आप पहुंचाइए, ठीक है, क्लियर है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के शो को। तो फटाफट से दोस्तों पेपर पे लेके बैठ जाइए और इसे दोस्तों नोट करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि भाई नोट कमाना है तो नोट करना होगा। There is no earning without learning and सीखना बंद तो जीतना बंद। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं daily current affairs with static GK की ये क्लास है दोस्तों, जिसमें हम लोग ताबड़तोड़ तरीके से रिवीजन के साथ इसको करते हैं। सबसे तेज, सबसे पहले, सबसे ज्यादा करंट अफेयर, एग्जाम हो ना हो, ये आपकी आपकी हैबिट होनी चाहिए। जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो भैया, क्योंकि सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा। अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें जीए, जीके, जीएस या करंट अफेयर आता है, तो दोस्तों आप लोगों को सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा और दोस्तों नोटिफिकेशन को भी ऑल करना पड़ेगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों आ, जो है नोटिफिकेशन आए ज्यादा से ज्यादा एग्जामिनेशंस के, और आप लोगों की तैयारी को मैं मुकम्मल कराता चला जाऊं, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों आप, ga by piyush sir. यहाँ पे निधि ने देखिए आप लोगों को लाइव चैट में भी जो है कि सारे के सारे जो है वो दिए हुए हैं लाइव चैट में। वीकली करंट अफेयर की क्लास दोस्तों कल हुई है रात को 8 तारीख से 15 तक वाली, ठीक है, क्लियर है। आज आप लोग के lic aao के पेपर है, इसलिए आज कोई क्लासेस नहीं चलेगी। आज वैसे भी हमारी बड़ी माता जी का 10वां है, तो इसलिए आज कोई क्लासेस नहीं चलेगी दोस्तों। तो आज जो है बस आप लोग एनालिसिस और आप लोग lic aao के जो है एग्जामिनेशन में क्या चल रहा है इसी पर आप लोग ध्यान केंद्रित कीजिए। तो lic aao में जो लोग जा रहे हैं आज एग्जाम देने, सभी को all the best, wish you all the best, best of luck, बेहतरीन तरीके से तैयारी करिए। और दोस्तों जो लोग एग्जाम देने नहीं जा रहे वो आज गेम चेंजर बैच देख लें। गेम चेंजर बैच के जितने लेक्चर्स है lic ado ao के जो लेक्चर छूटे हुए हैं, daily current affairs के लेक्चर जो छूटे हुए हैं या वीकली करंट अफेयर के जो लेक्चर छूटे हुए हैं, 3 लेक्चर मैं फरवरी के करा चुका हूं, तो वो सारे आज आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है।
lic ado वाली क्लास दोस्तों शाम को छः बजे होने लगी है, इधर बीच वो बड़ी माता जी के जो है उसकी वजह से। तो दोस्तों गेम चेंजर बैच में 58 लेक्चर्स हैं हमारे जो कि चैप्टर वाइज है। lic A और एडीओ वाले दोस्तों इसको 58 लेक्चर्स देखना शुरू कर दें। और दोस्तों जो है आईबीपीएस वाले और एसबीआई वाले इसे भी वो लोग भी अभी से ही सब लोग पढ़ ले, तो भाई पढ़ते पढ़ते भी आप लोगों को बहुत समय लग जाएगा। 58 लेक्चर्स है और एक लेक्चर पढ़ने में भी जो है एक घंटे के लेक्चर को पढ़ रहे होगे अगर ढंग से तो 2-3 घंटे लग जाएंगे अगर तुम समझते हुए पढ़ोगे तो। जीके जीएस की भी दोस्तों प्लेलिस्ट अवेलेबल है, सब कुछ चैनल पे अवेलेबल है, एक बार होम पेज पे घूम के देखो। मंथली करंट अफेयर की क्लास दोस्तों जो मैंने रोकी हुई है वीकली के लिए, इसके बाद मंथली कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों बेस्ट 200 सीरीज एकदम ताबड़तोड़ तरीके से मैं आप लोग को चलाऊंगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Which airlines in India are set to buy 220 Boeing plane for 34 billion US dollar? Bharat में कौन सी एयरलाइंस है जो 34 अरब डॉलर में 120 बोइंग विमान खरीदने के लिए तैयार है? दोस्तों करीब 250 जो है आ, खरीदे जा रहे हैं एयरबस और 220 बोइंग। तो ये जो 250 एयरबस खरीदे जा रहे हैं दोस्तों, ये किसके, किस देश से खरीदे जा रहे हैं बताइए दोस्तों, ये किस देश से खरीदे जा रहे हैं? दोस्तों खरीदने वाली कंपनी का नाम है टाटा, जिसने एयर इंडिया को खरीदा था 1953 के पहले ये टाटा एयरलाइंस के नाम से जानी जाती थी, फिर नेहरू जी के समय में नेशनलाइज्ड हो गई, सरकारी बन गई। फिर टाटा ने इसको खरीद लिया करीब 18,000 करोड़ में। अब ये फिर टाटा की कंपनी हो गई है। तो दोस्तों जो है टाटा ने जो है यहाँ बोइंग जो है खरीदा है और बोइंग कंपनी जो है दोस्तों वो अमेरिका की है। मैंने आपसे एयरबस की जो लिए पूछा कि ये डील किससे हुआ है, तो दोस्तों जो है यहाँ पे कल रात को हम लोग ने इस पर बहुत चर्चा करी थी। कल रात को वीकली करंट अफेयर में हम लोगों ने चर्चा करी थी कि जब मैंने बोला कि टाटा और एयरबस का टाई अप हुआ तो मैंने पूछा किस कंट्री के साथ हुआ, तो सबने जो है उसमें स्पेन कल रात को टिक किया था, तो मतलब बोला था। तो कल से ही रिलेटेड ये क्वेश्चन है, कल रात को मैंने इस पर चर्चा करी थी वीकली वाले में। तो दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल सही अब आप लोग का जवाब आ रहा है कि एयरबस के लिए जो टाई अप हुआ है वो फ्रांस के साथ टाई अप हुआ है, ये 250 एयरबस खरीदने के लिए, ठीक है।
70 wide body ultra long range aircraft included in deal. These carry 300 410 passenger in three class configuration. From India, these aircraft can fly non-stop to the US. 470 new aircraft for Air India, 250 fro-, from Airbus and 220 from Boeing. 400 are narrow body which usually ca-, carry 140 to 70, uh, passenger. तो दोस्तों अमेरिका ने ये कहा है कि इस बोइंग के खरीदने से हमारे 44 स्टेट्स में 10 लाख रोजगार पैदा होंगे। फ्रांस भी खुश है, इमैनुअल मैक्रॉन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू दोस्तों जो है मोदी के साथ जुड़े थे कल परसों। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। वही दोस्तों यहाँ पे जो एयरबस के साथ जो टाई अप हुआ है, इसमें यूके जो है 68 इंजन बना के देगा। यूके की कौन सी कंपनी बना के देगी? Rolls Royce. तो भैया यूके को भी रोजगार मिल गया, अमेरिका को भी रोजगार मिल गया, फ्रांस को भी रोजगार मिल गया। रोजगार कौन दे रहा है? भारत दे रहा है, टाटा दे रहा है। जब वो एयरबस खरीदेगा, एक एरोप्लेन खरीदने में भाई साहब कितने लोगों को रोजगार मिलता है। यहाँ 250 एक जगह से, 220 एक जगह से आ रहा है, तो जाहिर सी बात है बहुत तगड़ा रोजगार मिलने वाला है उनके देश को, ठीक है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी डील है, बहुत बड़ी डील है, इसलिए दोस्तों इसे मैंने कल भी डिस्कस किया था और आज भी डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। टोटल डील जो है दोस्तों 45.9 बिलियन डॉलर का है, अकेले बोइंग के साथ, अकेले बोइंग के साथ। दोस्तों which organisation launched its second global hackathon Harbinger 2023 innovation for transformation with the theme inclusive digital services. दोस्तों हार्बिंगर जो है कि ये लॉन्च हुआ था 9 नवंबर 2021 को, पहला हैकाथॉन। हार्बिंगर में ही उस कंपनी का नाम छिपा हुआ है जिस ऑर्गेनाइजेशन ने यह हैकाथॉन लॉन्च किया है। हैकाथॉन किस लिए लॉन्च किया जाता है? इनोवेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन। एक जो है दोस्तों जो डिजिटल प्लेयर्स हैं, जो डिजिटल इनोवेटर्स हैं, वो अपने अपने दिमाग लगाते हैं कि कैसे हम ट्रांसफॉर्मेशन करें डिजिटल पेमेंट को। तो दोस्तों जो है यहाँ पे वो हैकाथॉन था जिसे टोन टैग ने जीता था, साउंड बॉक्स और यूपीआई 123 पे के लिए लॉन्च किया था उसने। दो दो कैटेगरी में, अ, दोस्तों उसने अवार्ड जीता था टोन टैग ने। लेकिन दोस्तों अब ये अपना सेकंड ग्लोबल हैकाथॉन लॉन्च किया है RBI ने, और इस बार की थीम है इंक्लूसिव डिजिटल सर्विसेज।
उस समय का जो है क्या था, फर्स्ट हैकाथॉन की थीम क्या थी? Innovative digital payment, digital payment थी। यहां पे डिजिटल सर्विसेज है, सबको कैसे डिजिटल सर्विसेज में इंक्लूड किया जाए, इसके लिए क्या इनोवेशन आप दे सकते हैं। हार्बिंगर एक ऐसा मैराथन चलता है जिसमें लो, अ, सारी कंपनियां अपने अपने जो है आइडियाज देती हैं, सारे हैकर्स देते हैं, सारे सॉफ्टवेयर, अ, के जो महारथी हैं वो देते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों RBI के द्वारा लॉन्च किया गया है अपना सेकंड हैकाथॉन, याद रखिएगा। फर्स्ट के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, अब ये सेकंड के बारे में मैं आप लोग को बता रहा हूं, ठीक है, क्लियर है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसको नोट किया जाए। दोस्तों government has launched a mobile app, government ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है दोस्तों for reporting unauthorised coal mining. कोयला खनन जो अनऑथराइज्ड तरीके से हो रहा है उस एक्टिविटी के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। What is the name of this mobile app? तो इस मोबाइल ऐप का नाम है दोस्तों खनन प्रहरी। क्या नाम है? खनन प्रहरी दोस्तों इसका नाम है, ठीक है, खनन प्रहरी। और C A M S M S दोस्तों लॉन्च किया गया है, ठीक है। C M S M S का मतलब क्या है दोस्तों? Coal mine surveillance and management system. Coal mine surveillance and management system भी लॉन्च किया गया है, ठीक है। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों इस ऐप पर अभी तक चार सौ बासठ ऐसे मामले आ चुके हैं जिसमें अवैध खनन किया जा रहा है, उसकी रिपोर्टिंग की गई है। दोस्तों मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम नई दिल्ली में नेशनल आदि महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो दोस्तों जो है आदि महोत्सव का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने किया है। दोस्तों जो हमारे ट्राइबल मिनिस्टर हैं दोस्तों, जो आदिवासियों के मिनिस्टर हैं वो हैं दोस्तों अर्जुन मुंडा साहब। अर्जुन मुंडा साहब दोस्तों झारखंड के खूंटी से चुन करके आते हैं। दोस्तों मेजर ध्यानचंद ने, नेशनल स्टेडियम ये नई दिल्ली में है, यहाँ से एक और स्टैटिक जीके आपको मिलता है। मेजर ध्यानचंद साहब जिन्हें हॉकी का जादूगर कहते हैं, इनके नाम से अब खेल रत्न पुरस्कार दिया जाने लगा, जो भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है, जो इस बार केवल शरत अचंता कमल को दिया गया था। शरत अचंता कमल ने दोस्तों कॉमनवेल्थ में तीन गोल्ड एक सिल्वर यानी चार मेडल जीते थे। केवल एक ही आदमी को यह अवार्ड दिया गया इस बार। दोस्तों इनके बर्थडे पर, मेजर ध्यानचंद जी के बर्थडे पर उनतीस अगस्त को दोस्तों नेशनल स्पोर्ट्स डे, राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद जी के नाम पे दोस्तों एक यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स की बन रही है यूपी के मेरठ में। मेजर ध्यानचंद जी का जन्म यूपी के झांसी में हुआ था, ठीक है।
दोस्तों केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने हेल्थ साइकिल फॉर हेल्थ का आयोजन किया है। यह किस स्थान पर दोस्तों साइकिल फॉर हेल्थ का आयोजन किया गया है? तो ये नई दिल्ली में किया गया। साइकिल फॉर हेल्थ का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है, न्यू दिल्ली में किया गया है। Lady Hardinge Hardinge medical college New Delhi में दोस्तों इसका आयोजन किया गया है। ओके, तो दोस्तों इस कार्यक्रम में हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मंडाविया भी शामिल हुए थे, जो कि दोस्तों मेडिसिन वाले मिनिस्टर भी हैं, यानी कि रसायन और उर्वरक मंत्री, फर्टिलाइजर और केमिकल मिनिस्टर भी हैं दोस्तों, गुजरात से राज्यसभा के कोटे से आते हैं। दोस्तों बेस्ट बस सर्विस ने किस शहर में देश की पहली country's first air conditioned electric double decker bus का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों ये डबल डेकर बस है, वो भी इलेक्ट्रिक से चलने वाली। तो डबल डेकर बसेस के लिए मुंबई फेमस है। बेस्ट बस सर्विस भी दोस्तों मुंबई की ही बस सर्विस है, जिसे कि Brihan Mumbai electric supply and transport undertaking कहा जाता है। इस डबल डेकर बस की जो कैपेसिटी है दोस्तों वो 73, 73 है। ओके, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। छह रुपए न्यूनतम किराया लिया जाएगा दोस्तों पांच किलोमीटर की दूरी के लिए। बहुत बढ़िया। दोस्तों जनवरी में जो डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन आया है दोस्तों वो किस रेट पर आ गया है? होलसेल प्राइस इंडेक्स का जो इन्फ्लेशन है दोस्तों वो कितने परसेंट पर है? तो ये 4.73% पर है। कितने परसेंट पर है दोस्तों? 4.73% पर है। तो आज लगता है बहुत सारे बच्चे जो है lic aao का पेपर देने के लिए दोस्तों निकल पड़े हैं, है ना। तो दोस्तों 4.73% पर जो है डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन है, याद रखिएगा। ओके, टू ईयर लो पे पहुंच गया, दो साल के निम्नतम स्तर पर दोस्तों डब्ल्यूपीआई जो है पहुंच गई है। तो दो साल के निचले स्तर पर जो है यहां पर दोस्तों डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन पहुंच गई है, ये बात याद रखना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। This is the fourth consecutive month that factory gate inflation saw a single digit print after remaining in double digit for 18 successive month. 18 महीने तक डबल डिजिट पे था दोस्तों, चार महीने से ये सिंगल डिजिट पर आया है और आया है तो इतना कम हो गया भाई, जब गया था तो 13-14% चला गया था और अब दोस्तों अचानक से गिरा है तो इतना 4.95 दिसंबर में था और अभी जो है 4.73% आया है।
दोस्तों किस बैंक ने मोबाइल नेटवर्क न होने पर भी व्यापारियों और ग्राहकों के लिए एक ऑफलाइन डिजिटल पेमेंट का परीक्षण करने के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट ऑफलाइन पे लॉन्च किया है? दोस्तों ऑफलाइन वाली सुविधा RBI ने शुरू कर ही दी है दोस्तों, जिसे कि हम लोग कहते हैं यूपीआई लाइट, जिसमें दो सौ रुपए आप पेमेंट कर सकते हैं यूपीआई अगर नेटवर्क नहीं है तो भी, इंटरनेट नहीं है तो भी। वैलेट से वो पेमेंट होता है और वैलेट में आप दो हजार रुपए मैक्सिमम रख सकते हैं। वैलेट में आप दो हजार रुपए दोस्तों मैक्सिमम रख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों यहाँ ऑफलाइन पे किसने लॉन्च किया है? ऑफलाइन पे एचडीएफसी बैंक ने लॉन्च किया है, even when there is no mobile network is available. Okay, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। एचडीएफसी के हेड दोस्तों शशिधर जगदीशन है। एचडीएफसी बैंक 1994 में आई थी, जो 1977 वाली अपनी मदर कंपनी को ही मर्ज करने वाली है। एचडीएफसी को ही एचडीएफसी बैंक मर्ज कर लेगी। दोस्तों निम्नलिखित में से किस बैंक ने अपने डिजिटल बुनियादी ढांचे यानी डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए अपना प्राइवेट क्लाउड प्लेटफॉर्म बनाया है, जिसका नाम रखा है महाबैंक नक्षत्र? क्लाउड की वजह से इसका नाम नक्षत्र रखा गया है। तो दोस्तों ये महा वर्ड अगर कभी भी आ जाए, कभी भी महा नाम से कोई भी दोस्तों अगर आपको सुनाई दे जाए कि महा नाम से कोई ऐप है, कोई इनिशिएटिव है, तो समझ जाओ कि ये बैंक ऑफ महाराष्ट्र का इनिशिएटिव है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र का हेडक्वार्टर पुणे में है, ठीक है, पुणे में है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। ए एस राजीव इसके सीएमडी है और वन फैमिली वन बैंक इसकी टैगलाइन है। वन फैमिली वन बैंक दोस्तों इसकी टैगलाइन है और 1935 में ये दोस्तों आई थी। दोस्तों bank also launched a portal called Suvidha. Bank ने एक पोर्टल सुविधा नाम से भी ओपन करी है portal. An automated DCSS disease claim settlement system to simplify the diseased claim settlement process and keep customer is into consideration. दोस्तों जब कोई बीमारी का क्लेम करता है तो उसको पैसे चाहिए होते हैं, तो दोस्तों चाहे बीमारी का क्लेम हो चाहे डेथ का क्लेम हो, उसको तुरंत पैसे मिले, इसके लिए भी दोस्तों इन्होंने सुविधा पोर्टल लॉन्च किया है, क्योंकि दुखी आदमी ही ये क्लेम लेता है। दोस्तों institute of chartered accountant of India के काउंसिल के हेड कौन बन गए हैं, प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? तो दोस्तों ये अनिकेत सुनील तलागी बन गए। दोस्तों inter institute of chartered accountant of India 1949 में फर्स्ट जुलाई को आई थी, इसी वजह से दोस्तों चार्टर्ड अकाउंटेंट डे फर्स्ट जुलाई को मनाया जाता है। 2017 में 17 में जीएसटी आई थी, इसलिए फर्स्ट जुलाई को जीएसटी डे मनाया जाता है। डॉक्टर विधान चंद्र राय जी का डेथ भी उसी दिन हुआ था और जन्म भी उसी दिन हुआ था, इसलिए उस दिन डॉक्टर्स डे मनाते हैं। Doctor Bidhan Chandra Roy freedom fighter थे, वेस्ट बंगाल के सेकंड चीफ मिनिस्टर भी थे और डॉक्टर तो थे ही। दोस्तों फर्स्ट जुलाई को 1955 में एसबीआई आई थी, इसलिए हम लोग एसबीआई डे भी मनाते हैं। तो SBI day, doctors day, GST day, chartered accountant day और बहुत सारे दिन, जैसे आप लोग देखते होंगे बहुत सारे लोगों के बर्थडे फेसबुक पे उस दिन एक जुलाई को आते हैं, क्योंकि जिसका कोई बर्थडे नहीं होता है उसको स्कूल वाले एक जुलाई लिख देते हैं, क्योंकि एक जुलाई को पहले सेशन स्टार्ट हुआ करते थे। अब तो आप लोग के समय में सेशन गर्मी में ही स्टार्ट हो जाते हैं, फीस वसूली के चक्कर में भीषण गर्मी में ही आप लोग को एग्जाम के जस्ट बाद बुला लिया जाता है। ठीक है, क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों महिला premier league, women premier league 2023 के लिए चल रही खिलाड़ियों की नीलामी में सबसे महंगी खिलाड़ी कौन दोस्तों बिकी हैं? सबसे महंगी खिलाड़ी जो है वो स्मृति मंधाना है दोस्तों, स्मृति मंधाना जो कि दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने खरीदा है और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने इन्हें 3.4 करोड़ में खरीदा है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की एस्ले गार्नर दोस्तों ये जो है विदेशी खिलाड़ियों में सबसे महंगी खिलाड़ी हैं, जिसे गुजरात जायंट ने 3.20 करोड़ में खरीदा है दोस्तों। नेटेली साइवर दोस्तों नंबर थ्री पे हैं, जिन्हें कि खरीदा है मुंबई इंडियन ने 3.20 करोड़ पर। तो दोस्तों ये दोनों को 3.20 करोड़ पर खरीदा गया, नेटली साइवर और दोस्तों एस्ले गार्डनर। ठीक है, तो एक को मुंबई इंडियन ने खरीदा, एक को गुजरात जायंट ने खरीदा। चौथी टीम कौन सी है दोस्तों? चौथी टीम है लखनऊ। लखनऊ वाली टीम चौथी टीम है। गुजरात जायंट एक टीम है, मुंबई इंडियन एक टीम है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु एक टीम है। लखनऊ वाली नहीं है यार, दिल्ली कैपिटल है क्या? दिल्ली कैपिटल होगी मेरे हिसाब से। लखनऊ वाली भी टीम है।
चलिए एक बार ये भी देख लीजिएगा कितनी टीमें खेल रही हैं, कितनी टीमें खेल रही हैं। दोस्तों RBI की फाइनेंशियल लिटरेसी वीक कब मनाई जाती है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों जो है RBI की फाइनेंशियल लिटरेसी वीक जो है वो 13 से 17 फरवरी, 13 टू 17 फेब के बीच में मनाई जाती है। यूपी वॉरियर्स है, दिल्ली कैपिटल भी तो होगा, दिल्ली नहीं है क्या? तो दोस्तों जो है ये देख लो टोटल कितनी टीम है, वी, वी, डब्ल्यू पी एल में टोटल कितनी टीमें हैं ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। 2016 से ही हर साल दो है फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इस बार की जो फाइनेंशियल लिटरेसी वीक है वो MSME, credit discipline, credit for formal institution, digital financial literacy, इन सब मुद्दों पे होगी। दोस्तों इस बार की थीम क्या है? इस बार की थीम है good financial behaviour your saviour, good financial behaviour your saviour, अच्छा वित्तीय व्यवहार आपका उद्धार करता है। दोस्तों India's first national metro rail knowledge centre to be built in which city? Bharat का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र किस शहर में बनाया जाएगा? तो दोस्तों इसे जो है दिल्ली में बनाया जाएगा। भारत का पहला national metro rail knowledge centre ये दोस्तों दिल्ली में बनाया जाएगा, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद। जब जीए इंफ्रा प्राइवेट लिमिटेड को देश के पहले national metro rail, rail knowledge centre के डिजाइन और दोस्तों जो है कंस्ट्रक्शन का ठेका मिला है, टेंडर मिला हुआ है। 460 मिलियन रुपए की दोस्तों कॉस्टिंग के साथ ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के तहत दिल्ली में विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन पर बनाया जाएगा। दोस्तों हाल ही में केंद्र सरकार ने कर्नाटक में प्रसाद योजना के तहत विकास के लिए कितने तीर्थ केंद्रों की पहचान की है? दोस्तों जो तीर्थ यात्रा स्थल होते हैं, जो तीर्थ यात्रा करने के लिए जहां लोग जाते हैं, पिलग्रिम सेंटर, वहां पे दोस्तों प्रसाद योजना चलाई जाती है। प्रसाद योजना में पहले एच नहीं हुआ करता था क्योंकि हेरिटेज सिटीज के लिए हृदय योजना चलाई जाती थी और प्रसाद योजना के लिए दोस्तों पिलग्रिमेज वाले के लिए प्रसाद योजना चलाई जाती थी। बाद में हृदय योजना भी दोस्तों इसी में मर्ज कर दिया गया, तो अब इसमें एच वर्ड भी दिखने लगा है। अब प्रसाद का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive, यानी हेरिटेज वर्ड इसमें नया जुड़ा है। दोस्तों ये जो चाहे प्रसाद हो चाहे हेरिटेज हो, तीर्थ यात्रा स्थल जैसे हैं उन्हें दोस्तों उस रूप में डेवलप किया जाए। जैसे वाराणसी आए तो किसी को फीलिंग हो कि धार्मिक नगरी में आ गया है, अजमेर जाए तो उसको वहां की फीलिंग आए, अगर कोई अमृतसर जाए तो वैसी फीलिंग आए। दोस्तों ऐसे ही हेरिटेज सिटीज भी हैं, जैसे खजुराहो जाए तो उसको जो फीलिंग लेने जा रहा है वो मिले। अगर वो दोस्तों आगरा जा रहा है तो उसको मुगल कालीन शैली स्टेशन से ही दिखनी शुरू हो जाए, तो वैसा डेवलप किया जाए जो है। तो दोस्तों इस तरीके से डेवलप किया जा रहा है, चाहे वो माता विंध्याचल कॉरिडोर हो, महाकाल कॉरिडोर हो, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर हो, तो हर चीज़ों को डेवलप किया जा रहा है। तो दोस्तों जैन जैनियों का तीर्थ के लिए लगातार दोस्तों जो है डेवलपमेंट चल रहा है, हर धर्म के तीर्थ को दोस्तों डेवलप किया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है चार तीर्थ केंद्रों की पहचान की गई है कर्नाटक में। एक तो दोस्तों चामुंडेश्वरी मंदिर है दोस्तों, जो कि उडुपी जिले में है, मैसूर में। चामुंडेश्वरी चामुंडेश्वरी मंदिर जो है मैसूर में, उडुपी जिले में श्री माधव वन है, बीदर जिले में पापनाश मंदिर है और बेलगावी जिले में सौंदत्ती में श्री रेणुका यल्लम्मा मंदिर है दोस्तों, जिसे इस योजना के तहत चुना गया है। स्वदेश दर्शन योजना के तहत दोस्तों हम्पी और मैसूर के विरासत स्थलों का चयन पहले ही किया जा चुका है। तो हेरिटेज साइट्स के लिए दोस्तों स्वदेश दर्शन योजना की बात यहाँ पे हो रही है। दोस्तों कर्नाटक के गवर्नर थावरचंद गहलोत हैं, चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई है, बीजेपी की गवर्नमेंट है, बेंगलोर कैपिटल है दोस्तों, जिसे कि हम लोग साइंस कैपिटल भी कहते हैं इंडिया का। ओके, क्लियर है दोस्तों। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बेंगलोर कर्नाटक में एरो इंडिया शो के किस एडिशन का उद्घाटन किया है? तो एरो इंडिया शो में एक से एक दोस्तों करतब दिखाए गए, बहुत मजा आया देख करके, भारत के जो है लड़ाकू विमानों की जो है सामर्थ्य देख करके बहुत मजा आया। तो दोस्तों ये इसका फोर्टीन्थ एडिशन था, ये इसका फोर्टीन्थ एडिशन था दोस्तों, मजा आया देख के। तो दोस्तों ये जो है Aero India is being organised by the Indian Department of Defence Production from 13 to 17 Yelahanka air force station in Bengaluru. जो इसकी थीम है दोस्तों वो है runway to a billion opportunity, runway to a billion opportunity, ठीक है। 98 कंट्रीज इसमें भाग ले रही हैं दोस्तों, 75,000 करोड़ रुपए के एमओयू पर आ, साइन होने की भी उम्मीद है यहाँ पर। दोस्तों ऐसे ही अभी यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट हुआ था, उसमें कितने रुपए के इन्वेस्टमेंट यूपी को मिले हैं, कितने रुपए के साइन हुए हैं? साढ़े तैतीस लाख करोड़, 33.5 लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट यूपी को मिले हैं।
दोस्तों किस फाइनेंशियल कंपनी ने भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी और मोबाइल पेमेंट में देश के नेतृत्व का जश्न मनाने के लिए एक विशेष G twenty theme based QR code launch किया है? तो दोस्तों ये पेटीएम ने लॉन्च किया है। पेटीएम पेमेंट बैंक को नए अकाउंट खोलने से और पेटीएम कंपनी को नए व्यापारियों को जोड़ने से RBI ने प्रतिबंधित किया हुआ है। दोस्तों इसे जो है कि अश्विनी वैष्णव ने डिजिटल पेमेंट उत्सव के दौरान लॉन्च किया है। डिजिटल पेमेंट उत्सव का आयोजन दोस्तों दिल्ली में किया गया था, ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों पेटीएम ने वहीं पर दोस्तों इसे लॉन्च किया है डिजिटल पेमेंट उत्सव में। डिजिटल पेमेंट उत्सव माइटी मिनिस्ट्री के द्वारा शुरू किया गया था, यह भी याद रखिएगा। मोहम्मद शहाबुद्दीन किस देश के 22वें राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो दोस्तों मोहम्मद शहाबुद्दीन बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति चुने गए हैं। तो बांग्लादेश के दोस्तों राष्ट्रपति बदल गए हैं, प्राइम मिनिस्टर वही हैं, शेख हसीना है। तो दोस्तों बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है, करेंसी टका है। तो मोहम्मद शहाबुद्दीन कौन है दोस्तों? ये राष्ट्रपति हैं बांग्लादेश के। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। देश के लंबे समय तक सेवा करने वाले राष्ट्रपति मोहम्मद अब्दुल हमीद की जगह ये बने हैं। मोहम्मद अब्दुल हमीद अभी तक थे, ठीक है, क्योंकि मोहम्मद अब्दुल हदील, हमीद जो है वो तीसरा कार्यकाल नहीं कर सकते, दो कार्यकाल से ज्यादा कोई भी राष्ट्रपति के पद पे नहीं रह सकता, इसलिए दोस्तों उन्हें हटाया गया। दोस्तों कोझिकोड के लघु कथाकार और उपन्यासकार की स्मृति में एक ट्रस्ट द्वारा स्थापित अकबर कक्कटील पुरस्कार किसने जीता है? तो अकबर कक्कटील अवार्ड दोस्तों शॉर्ट स्टोरी राइटर और नोवेलिस्ट के लिए को दिया गया है। उनका नाम है सुभाष चंद्रन। क्या नाम है मेरे भाई? सुभाष चंद्रन नाम है। ओके दोस्तों किस राज्य की पुलिस को अभी प्रेस्टिजियस प्रेसिडेंट कलर अवार्ड दिया गया है? तो दोस्तों प्रेसिडेंट कलर अवार्ड जो है पिछली बार तमिलनाडु की पुलिस को मिला था, इस बार हरियाणा की पुलिस को president colour award Amit Shah ji के द्वारा दिया गया है, क्योंकि अमित शाह जी के अंडर ही पुलिस आती है, होम मिनिस्टर के अंतर्गत ही दोस्तों देश की आंतरिक सुरक्षा आती है। ठीक है, क्लियर है।
1952 में दोस्तों जो पहली प्रेसिडेंट कलर अवार्ड थी वो यूपी पुलिस को दी गई थी, जवाहरलाल नेहरू जी जो हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे उनके द्वारा। दोस्तों ललिता लाजमी का हाल ही में 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वह कौन थी? तो दोस्तों वह एक पेंटर थी, चित्रकार थी। वह एक पेंटर थी, चित्रकार थी दोस्तों। ठीक है, क्लियर है। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। वह दिवंगत अभिनेता फिल्म निर्माता गुरुदत्त की बहन थी दोस्तों। ठीक है, तो बहुत बड़े फिल्म निर्माता थे दोस्तों गुरुदत्त, उनकी बहन थी। दोस्तों ललिता जी ने आमिर खान की फिल्म तारे जमीन पर में एक छोटी सी भूमिका निभाई थी जिसमें वो आर्ट टीचर बनी थी दोस्तों। ठीक है, जो लास्ट में आर्ट वाला एग्जीबिशन हुआ था। दोस्तों विच कंप जो अवार्ड विनर, मैगजीन विनर जो है घोषित करी थी, याद करो। Which company launch the world first satellite based two way messaging system? किस कंपनी ने दुनिया का पहला सैटेलाइट बेस्ड दो तरफा संदेश प्रणाली लॉन्च करी है? तो दोस्तों ये क्वालकॉम ने लॉन्च करी है। क्वालकॉम दोस्तों चिप मेकर कंपनी है जो अमेरिका की कंपनी है। और दोस्तों जो है याद करो इसने जियो में भी शेयर लिया था कोरोना के समय में। Snapdragon satellite which was launched recently is the world first satellite based two way capable messaging solution. क्या नाम है इसका? स्नैपड्रैगन सैटेलाइट, स्नैपड्रैगन सैटेलाइट। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। बोइंग ने भारत में अपना पहला engineering and technology centre open करने के लिए किस शहर को चुना है? बोइंग कंपनी दोस्तों अमेरिका की कंपनी है जिससे हमको अपाचे हेलीकॉप्टर मिला है, चीनूक हेलीकॉप्टर मिला है, हरक्यूलिस मिला है, सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर मिला है दोस्तों। अभी बोइंग से दोस्तों करीब 220 बोइंग जो है टाटा की एयर इंडिया को मिलने वाला है। तो दोस्तों बोइंग से हम लोग बहुत सारी चीजें खरीदते हैं। तो दोस्तों ये कहाँ की कंपनी है? ये बेंगलोर की कंपनी है। कहाँ की कंप-, कहाँ पे ओपन कर रहा है बोइंग? अमेरिका की कंपनी है। इसने बेंगलोर को चुना है अपना इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी सेंटर ओपन करने के लिए। ठीक है दोस्तों, when was the Sadbhavana operation launched in Ladakh? Ladakh में दोस्तों सद्भावना ऑपरेशन कब शुरू किया गया था? तो दोस्तों इसे 1996 में जो है दोस्तों शुरू किया गया था। ठीक है तो दोस्तों ऑपरेशन सद्भावना में इंडियन आर्मी क्या करती है दोस्तों? Army goodwill schools infrastructure development educational tour कराती है वहां के बच्चों को, एजुकेशनल टूर कराती है दोस्तों, ताकि बच्चों के साथ उनके जो है अच्छी जो है भावना जुड़ सके। दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप की कंफर्मेशन यूएसए, कनाडा और मैक्सिको में हुई है। तो दोस्तों जो है ये कौन कब होगा अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में फीफा वर्ल्ड कप कब होगा दोस्तों, किससे रिलेटेड है ये बातें? तो दोस्तों ये hosting rights for the 2026 edition of the world cup से रिलेटेड है, यानी 2026 का जो वर्ल्ड कप है दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप, ये इन तीन देशों में होगा। अमेरिकी महाद्वीप के तीनों देश आपस में सटे हुए हैं, आपस में दोस्तों जो है लैंड एरिया को साझा करते हैं। ठीक है, क्लियर है। 80 में से 60 मैच दोस्तों अमेरिका में होंगे, कनाडा और मैक्सिको में 10-10 मैच बाकी होंगे। ओके दोस्तों, अभी कतर में 2022 का फीफा वर्ल्ड कप हुआ था और कतर में ही अभी 2023 का एशिया कप भी होने जा रहा है फुटबॉल का। दोस्तों वीमेन प्रीमियर लीग में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम मेंटर के रूप में कौन शामिल हुई है? टीम मेंटर के रूप में दोस्तों कौन शामिल हुआ है ये आपको बताना है। तो दोस्तों ये जो है सानिया मिर्जा, जो कि रिटायर हुई दोस्तों, और अभी रिटायरमेंट इन्होंने ली है और खेलती तो दोस्तों ये खैर टेनिस है, लेकिन ये अभी वीमेन प्रीमियर लीग में एक तरीके से टीम मेंटर के रूप में काम करेंगी, मनोबल बढ़ाएंगे। पाकिस्तानी पूर्व कैप्टन शोएब मलिक की ये वाइफ भी हैं। ठीक है दोस्तों, बेंगलोर की एक स्टार्टअप ने भारतीय सेना को स्वार्म ड्रोन डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, स्वार्म ड्रोन्स दिए हैं इंडियन आर्मी को। ठीक है, जो सेना को इन उच्च घनत्व वाले स्वार्म ड्रोन को संचालित करने वाली दुनिया की पहली प्रमुख सशस्त्र बल बनाती है। दोस्तों Bangalore based startup has delivered swarm drone to Indian army, which makes the army the first major armed force in the world to operationalize these high density swarm drones. तो दोस्तों स्वार्म ड्रोन्स को ऑपरेट करने वाली दुनिया की पहली आर्मी हमारी आर्मी बन गई है। कौन सी कंपनी उसको ये दे रही है स्वार्म ड्रोन? तो दोस्तों ये दे रही है new space research. New space research Bengaluru की स्टार्टअप है जो इंडियन आर्मी को ये स्वार्म ड्रोन जो है दोस्तों, स्वार्म ड्रोन जो है हाई डेंसिटी वाली दे रही है। दोस्तों which state in India allocated the most proportion of their budget towards education in financial year 23? वित्त वर्ष 2023 में हर राज्यों ने अपने अपने बजट दोस्तों जो है पेश किए हैं।
शिक्षा पे सबसे ज्यादा अपने बजट का हिस्सा खर्च करने वाला, सबसे ज्यादा प्रपोर्शन खर्च करने वाले दो स्टेट्स हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ और बिहार। बिहार भी दोस्तों शिक्षा में बहुत पीछे है, इसलिए शिक्षा में इसको खर्च करना भी चाहिए। दोनों ने दोस्तों अगर देखा जाए तो छत्तीसगढ़ ने 18.82% एजुकेशन के लिए निकाला है और बिहार ने 18.3% अपने एजुकेशन के लिए दोस्तों निकाला है। दोस्तों किस राज्य में साइंस सेंटर एंड प्लेनेटोरियम का निर्माण किया जाएगा? साइंस सेंटर एंड प्लेनेटेरियम का कंस्ट्रक्शन दोस्तों किस राज्य में किया जा रहा है? तो ये राजस्थान में किया जा रहा है। कहाँ किया जा रहा है मेरे भाई? राजस्थान में किया जा रहा है। 35 करोड़ 25 लाख रुपए इस पर खर्च होंगे। दोस्तों according to the finance ministry gross direct tax collection बढ़ गया है। डायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है दोस्तों इनकम टैक्स, कॉर्पोरेशन टैक्स, जो कंपनियों की डायरेक्ट इनकम पे लिया जाता है कॉर्पोरेशन टैक्स होता है, हमारी इनकम पे जो लिया जाता है वो इनकम टैक्स होता है। दोस्तों ये टैक्स कलेक्शन बढ़ करके कितना हो गया है दोस्तों? तो 24% बढ़ करके 15,67,000 करोड़ हो गया, 15,67,000 करोड़ हो गया। और दोस्तों अभी हम लोग को 7 लाख रुपए तक की छूट भी मिल गई। इसीलिए जब ज्यादा टैक्स कलेक्शन होता है तो सरकार छूट भी दे देती है कि चलो ठीक है, कुछ लोग नहीं देंगे तो चलेगा, गरीब लोग नहीं देंगे तो चलेगा। तो जॉब वाले को 50% का स्टैंडर्ड डिडक्शन अलग से मिलता है, तो 7.5 लाख तक की छूट है। ओके, क्लियर है दोस्तों। What is the theme of international childhood cancer day? अंतरराष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस की थीम क्या है? इंटरनेशनल चाइल्डहुड कैंसर डे की जो थीम है दोस्तों वो है बेटर सर्वाइवल। क्या है? Better survival. ओके, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों। जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में किसने शपथ ली है? तो दोस्तों जस्टिस एन कोटेश्वर सिंह ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट के न्यायाधीश। दोस्तों जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में लद्दाख को भी जोड़ दिया गया, लद्दाख का भी अब इसको हाई कोर्ट बना दिया गया है। ठीक है, देश का 25वां हाई कोर्ट दोस्तों अमरावती में ओपन हुआ था। जब हैदराबाद तेलंगाना के पास चला गया तो आंध्र प्रदेश को अपना हाई कोर्ट बनाना पड़ा था। ठीक है दोस्तों, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय महिला गेंदबाज कौन बन गई है? तो दोस्तों दीप्ति शर्मा भारतीय पहली महिला गेंदबाज है जिसने 100 विकेट्स लिए हैं टी ट्वेंटी में। ये फर्स्ट इंडियन बॉलर है। ओके लेग स्पिनर पूनम यादव ने 98 विकेट लिए हुए हैं। दोस्तों पुरुषों की बात करें तो भारत के युजवेंद्र चहल को दोस्तों टी ट्वेंटी मैचों में सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड है। इनका भी अभी 100 विकेट नहीं हुआ है दोस्तों, यानी कि अगर देखा जाए तो दीप्ति शर्मा पुरुषों में और महिलाओं में दोनों में पहली गेंदबाज है जिसके जो है 100 विकेट है। तो ये युजवेंद्र चहल के भी दोस्तों अभी 91 विकेट ही हैं। तो दोस्तों जो है दीप्ति शर्मा को यूपी वॉरियर्स ने अभी नीलामी में 2.60 करोड़ में खरीदा है, 2.60 करोड़ में खरीदा है वीमेन प्रीमियर लीग में यूपी वॉरियर्स ने, याद करिएगा रखिएगा, ठीक है, ओके। दोस्तों तेरह हजार आठ सौ बासठ फीट, 13,862 फीट की हाइट पर India's first frozen lake marathon दोस्तों किस स्टेट और यूनियन टेरिटरी ने कंडक्ट किया है, आयोजित किया है? तो दोस्तों ये लद्दाख में फ्रोजन लेक, जो पेंगोंग लेक है दोस्तों उसकी वो जम गई है इस समय, उस पर ये मैराथन होगा दोस्तों। इंडियन आर्मी और आईटीबीपी दोस्तों पूरी तरीके से इस आयोजन को करने के लिए दोस्तों प्रतिबद्ध है। 21 किलोमीटर की मैराथन लुकुंग से शुरू होगी, मान गांव में खत्म होगी। भारत और विदेश के 75 चयनित एथलीट इसमें भाग लेंगे। इसे दोस्तों जलवायु परिवर्तन के मुद्दे को उजागर करने के लिए लास्ट रन कहा जा रहा है, लास्ट रन कहा जा रहा है। दोस्तों the first agriculture representative meeting of the agriculture working group under the G twenty chairmanship of India has been held in which city? तो दोस्तों जो है ये जो है इंदौर में आयोजित की गई है। तो ठीक है, जी ट्वेंटी के अंडर में एग्रीकल्चर वर्किंग ग्रुप की मीटिंग कहाँ हुई है? इंदौर। ये वही इंदौर है जहां पे अभी प्रवासी भारतीय दिवस इंडियस डायस्पोरा डे मनाया गया, जो क्लीनेस्ट सिटी लगातार छह बार से चुना गया है दोस्तों। ठीक है, लद्दाख के गवर्नर बीडी मिश्रा हैं, बिल्कुल सही बता रही हो निधि, वेरी गुड, बहुत अच्छा। अब क्योंकि एमपी में हो रहा है, इंदौर में हो रहा है, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया इसे लॉन्च कर रहे हैं, क्योंकि वहां के नेता उन्हीं को बनाया जा रहा है। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने आज के करंट अफेयर कंप्लीट किया, लेकिन मैंने वादा किया था कल का रिवीजन जरूर कराऊंगा, तो रिवीजन भी अब लास्ट डेज के चलेंगे दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं रिवीजन को। दोस्तों डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की मीटिंग ये कहां पर हुई है? रैपिड फायर रिवीजन में देखते हैं, ये लखनऊ में हुई है। डिजिटल इकोनॉमी दोस्तों, डिजिटल इकोनॉमी भारत बनना चाहता है और यूपीआई उसमें बहुत बड़ा दोस्तों जो है एक जो है भूमिका निभा रहा है।
तो दोस्तों जो है यहाँ पे माइटी मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी कौन है? अलकेश कुमार शर्मा है। तो दोस्तों यहाँ पे दीक्षा, कोविन, ई संजीवनी, यूपीआई, आधार, इन सब की दोस्तों महत्ता बताई गई है। दोस्तों national rice research centre institute कहाँ पर है? कटक उड़ीसा में है। दोस्तों यहीं पर इंडियन राइस कांग्रेस का उद्घाटन किया गया द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। कटक उड़ीसा में दोस्तों राइस कांग्रेस और राइस सेंटर इंस्टीट्यूट है, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है, राइस वाला। दोस्तों नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी की स्थापना के लिए दोस्तों कहां पे टाई अप किया गया है? Directorate G general general of GST intelligence से दोस्तों टाई अप किया गया है डिजिटल फॉरेंसिक लैब्स को डेवलप करने के लिए। जीएसटी का मतलब आप समझ रहे हैं सीबीआईसी के अंतर्गत आ गया, इनडायरेक्ट टैक्स और कस्टम बोर्ड के अंतर्गत आ गया, जिसके हेड है विवेक आ, क्या नाम है, विवेक जौहरी। तो दोस्तों ये जीएसटी की चोरी की जांच के लिए आवश्यक उपाय के लिए शीर्ष खुफिया संगठन है, ये खुफिया संगठन है डिजिटल फॉरेंसिक लैब। दोस्तों पीएम मोदी जी ने दयानंद सरस्वती जी की 200वीं जयंती समारोह का उद्घाटन किया नई दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में। दोस्तों इनका जन्म 1824 में हुआ था और 1875 में इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, आर्य समाज की स्थापना की थी। दोस्तों fifth Khelo India youth game दोस्तों जो कि आपका एमपी में हुआ, यहाँ पे सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं दोस्तों महाराष्ट्र ने 161 मेडल, आज तक कोई भी स्टेट नहीं जीत पाया था। पांच बार खेलो इंडिया यूथ गेम हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे 56 गोल्ड महाराष्ट्र ने जीते हैं। इसके बाद हरियाणा का नंबर आया है 128 मेडल के साथ, फिर मध्य प्रदेश थर्ड नंबर पे है 96 मेडल के साथ, फिर राजस्थान है और फिर दिल्ली है। दोस्तों अभी इंडिया में एक फॉर्मूला ई रेस हुआ था, इलेक्ट्रिक व्हीकल वाली कार का रेस, जो कि पहली बार इंडिया में हो रहा है। दोस्तों हैदराबाद में इस रेस को किसने जीता? तो इस रेस को जीता है जीन एरिक वर्गेन ने। किसने जीता है? जीन एरिक वर्गेन ने जीता है। ठीक है, क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों साइक्लोन गैब्रियल किस देश में आया है? तो ये न्यूजीलैंड में आया है। गैब्रियल साइक्लोन दोस्तों न्यूजीलैंड में आया है। सऊदी अरब की फर्स्ट फीमेल एस्ट्रोनॉट दोस्तों कौन बन गई है? रायन्ना बरनावी हैं, जो सऊदी अरब के दोस्तों मिशन में जा रही हैं अंतरिक्ष में, ए एक्स टू स्पेस मिशन में, ए एक्स टू स्पेस मिशन में, जिसे कि फ्लोरिडा के नासा के स्पेस सेंटर से भेजा भेजा जाएगा। एलॉन मस्क की स्पेस एक्स दोस्तों भेजेगी।
ICC men's player of the month से किसे सम्मानित किया गया? शुभमन गिल को दोस्तों ICC men's player of the month चुना गया है, जिन्होंने दोस्तों टी ट्वेंटी में हाईएस्ट स्कोर बना दिया, वनडे में दोस्तों डबल सेंचुरी बनाने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए। दोस्तों अगर बात की जाए वीमेन्स में प्लेयर ऑफ द मंथ कौन बनी है, तो इंग्लैंड की क्रिकेट प्लेयर है ग्रेस स्राइवेंस, इनको दोस्तों जो है, अ, बनाया गया है women's player of the month. दोस्तों भारत के किस आईआईटी के छात्रों ने दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में गोल्ड मेडल जीता है? तो दोस्तों ये आईआईटी, अ, जो है दोस्तों, अ, इंदौर के बच्चे हैं। अच्छा, मैंने आप लोग को कहा था नील नितिन मुकेश से याद रखना, तो नील नाम है दोस्तों लड़के का, नियति नाम है लड़की का। बीच में अब्दुल फतेह अल सीसी इनको अवार्ड दे रहे हैं, जो इजिप्ट के राष्ट्रपति हैं, मिस्र के राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं, जो अभी रिपब्लिक डे पे चीफ गेस्ट भी थे हमारे देश में। ठीक है, क्लियर है। नियति टोटाला और नील कल्पशेखर, इन छात्रों ने क्या जो है डेवलप किया है दोस्तों, ब्लॉकचेन वाली रसीद जनरेशन ऐप लॉन्च किया है ब्लॉक बिल के नाम से, ब्लॉक बिल के नाम से दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मुंबई के जियो सेंटर में डब्ल्यूपीएल नीलामी में दोस्तों स्मृति मंधाना 3.40 करोड़ रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने खरीदा। हरमनप्रीत कौर को मुंबई इंडियन ने 1.80 करोड़ में खरीदा। दोस्तों ये मुंबई में खेला जाएगा 4 मार्च से 26 मार्च तक, कुल 22 मैच खेले जाएंगे। ब्रेबॉर्न स्टेडियम और डीवाई स्टेडियम में दोस्तों इन दोनों स्टेडियम में इस मैचों का आयोजन होगा। दोस्तों पीएम मोदी ने एशिया के सबसे बड़े एरो शो एरो इंडिया का उद्घाटन किया। थीम है aero show for billion opportunities. नहीं, थीम है ए वाला, यहां पे बी गलत लिखा हुआ है, ए है runway to a billion opportunities, runway to a billion opportunity. Jio के हेड है आकाश अंबानी संजू, बिल्कुल सही बताया आपने। ठीक है, तो ए ऑप्शन है, यहां बी ऑप्शन नहीं है। Runway to a billion economy, ये इसका आंसर है। ओके, तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग ने रिवीजन भी कर लिया। तो हम लोग दोस्तों कल का रिवीजन, मैंने कहा था ना कि भाई 40-50 करंट अफेयर है, लेकिन उसमें 15-20 बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको एक बार हम लोग और पढ़ लें तो वो रट जाता है, वो याद रह जाती है। किसी चीज को दोबारा पढ़ ले तो वो याद रह जाती है, लेकिन 2 3 4 बार पढ़ना जरूरी है। इसलिए वीकली को रिवीजन मानो, मंथली को रिवीजन मानो, 6 मंथ को रिवीजन मानो।
Daily current affairs पढ़ना ही पड़ेगा आपको, क्योंकि भाई सारे करंट अफेयर वीकली में नहीं आएंगे, सारे करंट अफेयर और जितो वीकली में आएंगे वो मंथली में नहीं आएंगे, जो मंथली में आएंगे वो सिक्स मंथ वाले में नहीं आएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद। आज कोई भी क्लासेस इसके बाद आप लोग की नहीं है, कुछ शॉर्ट्स में बना के भेजने की कोशिश करूंगा वहां से, लेकिन आज क्योंकि बहुत सारे आज एक्टिविटीज़ हैं हमारे घर में, इसलिए दोस्तों जो है क्लासेस आज की नहीं हो पाई, क्योंकि मैं यहाँ रहूँगा ही नहीं। दसवां है आज आ, मेरी बड़ी माता जी का, तो वहीं पर दोस्तों जो है एक्टिविटीज़ में मैं रहूँगा, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, bye bye, take care, love you all.